Hello guys, welcome back to our channel King Fantasy Tips. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो Brisbane Heats versus Sydney Thunder का जो मैच है, जो बिग बैश लीग जो चल रहा है, वो मैच आज तीन दो बज के दस मिनट पर खेला जाएगा। उसका मैं full detail Dream11 stats, GL की टीम और rank one team, batting order ये सब देने वाला हूँ और एसएल का टीम 99% विनिंग के साथ। तो चलिए इस वीडियो में आप बने रहिए, इस वीडियो में आपको फुल इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Guys, Brisbane Heat Brisbane Heat versus Sydney Thunder का जो मैच है उसका मैं Dream11 full stats plus information, Dream11 का नाइन जीएल टीम्स मैं दूंगा, बताऊंगा और एसएल का team, batting order, rank one plus team, rank one team, best captaincy choice, pitch report, player report ETC. Date उन्नीस दिसंबर दो बज के दस मिनट और वेन्यू मतलब जिस पिच पे खेला जाएगा उस पिच का नाम द गाबा Brisbane है। पिच का रिपोर्ट की मैं बात करूँ तो पिच का report guys, pitch report, expect a very good batting surface, expect a good scoring game, advantage for batsman and pacer around 180 to 200 is a bench winning. Guys मैं बता दूं कि आप ये लग चार दिन बाद bbl match start हो रहा है आज। अगर इसको आपको विन करना है, क्योंकि आपको कैसे भी कैसे विन करना है, क्योंकि बहुत मैचेस से लॉस आ रहे होंगे आप लोग। तो चलिए मैं इसको विन करने के लिए ही आपको यहाँ पे वीडियो देखने के लिए आए हैं। तो मैं बता दूँ इस पिच का रिपोर्ट मतलब कि बैटिंग फ्रेंडली पिच है और 180 और बैटिंग फ्रेंडली और पेसर फ्रेंडली पिच है और इसमें 180 से 200 के बीच टोटल जा सकता है। 180 से टोटल 180 से 200 के बीच मैच विनिंग टोटल, मतलब जो पहले बैटिंग करेगा 180 से एक सौ, एक सौ अस्सी से 200 के बीच अगर जाएगा तो मैच जीत जाएगा। तो मतलब कि इस पिच पे जो जो मैचेज हुए हैं उनके बारे में बता दूं कि जो पहले बैटिंग किया है या फिर कैसे इस मैच पे खेले गए इस पिच पे कि पहले बैटिंग किया वो जीता, कितना परसेंटेज है और प्रोबेबिलिटी है जीतने का, मैं आपको बता दूं कि इस पिच पे टोटल 45 मैचेज खेले गए हैं, जिसमें जो पहले बैटिंग किया है वो उन्नीस मैचेज जीता और जो पहले दूसरे जो चेज किया है वो 25 मैचेज जीता है। तो आप समझ सकते हैं इसमें चेज का पलड़ा भारी है, लेकिन आप 180 हिट कीजिएगा तो आप इसमें मैच जीत जाइएगा। एवरेज स्कोर यहाँ पे इसका एक सौ तिरसठ है, जो कि ये कम हो चुका, कम हो गया है। एक सौ पहले 175 था, क्योंकि ये कम हो गया क्योंकि जो रेन्स हैं वो बारिश है, बारिश के चलते ओवर रिड्यूस होता है, इसलिए ये कम हो चुका है। तो गाइस यहाँ पे हाईएस्ट स्कोर 209 है, वो भी Brisbane हीट्स नहीं बनाया है जिसका आज मैच है, और लोएस्ट स्कोर भी इनका ही है जिनका आज मैच है 109 पे 4। अगर आप अभी तक मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किए हैं तो ज़रूर कर ले, क्योंकि final teams of important update giveaway जो कि मैं रोज़ करता हूँ उसका भी जानकारी मिलेगी, डिस-, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जल्दी से ज्वाइन हो जाएं। अगर आप गाइज अभी तक इस वीडियो में बने हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। गाइज मैं बार बार नहीं बोलूँगा कि लाइक कर दीजिए, आपको पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और पसंद नहीं आए तो डिसलाइक कर दीजिएगा। बिलो पैट-, स्कोरिंग पैटर्न इसका मैं बता दूं कि बिलो 150 मतलब 150 के नीचे गाइज एक सौ चौदह, एक सौ पचास के नीचे 14 बार जा, जा चुका है ये स्कोर पहले बैटिंग करते हुए स्कोर बिटवीन 150 एंड 170, स्कोर इस पिच पे 150 पचास एंड 170 के बीच 11 बार जा चुका है और स्कोर बिटवीन 170 एंड 190 से 12 बार, यानी कि मतलब 190 से एक सौ एक सौ सत्तर से 190 बारह बार जा चुका है और एबव स्कोर 190 आठ बार, 190 से ऊपर आठ बार जा चुका है। Brisbane Heat के जब प्लेइंग इलेवन की जो मतलब किस कौन कौन खेल सकता है, किसके किनके किनके चांस है कि वो प्लेइंग इलेवन में आ सकते हैं, तो चलिए उनके बारे में बात करते हैं। गाइस मैं बता दूं कि जो क्रिसलिन है वो क्रिसलिन मतलब कि इनका चांस तो रहता ही है क्योंकि ये टॉप मोस्ट बैटिंग हिटर मतलब ब्रिस Brisbane Heat के हैं, जो कि पिछले तीन मैचेज में अच्छा नहीं कर पाए, लेकिन फिर भी ये मिला जुला के एवरेज है इनका nine twenty seven thirty two। पिछले मैचेज में इन्होंने बत्तीस रनों की पारी खेली थी, क्या शानदार पारी खेली थी। मैक्स ब्राइंट फाइव टू थर्टी टू, इन्होंने भी बहुत अच्छा नहीं किया, लेकिन ये खास बात यह है कि इन्होंने पिछले मैचेज में थर्टी टू रन की पारी खेली जो कि एवरेज है। और गाइज बेन डकेट छियालीस एक ग्यारह, ये ये पूरे पिछले पाँच मैचेज की मैं बता दूँ ये, ये फॉर्म में है गाइज, ये फॉर्म में है बेन डकेट, बट एक मैचेज में फ्लॉप होने से ये नहीं होता है कि जो फॉर्म का जो खिलाड़ी हो वो अगले मैचेज में नहीं चले। मैं यहाँ पे सैम हेजलेट की मैं बात करूँ तो ये बहुत ही अच्छे फॉर्म में लगातार दस मैचेज में थर्टी प्लस स्कोर कर चुके हैं, एक भी मैच में जो कि थर्टी से नीचे नहीं गए हैं, बयालीस थर्टी फोर फोर्टी फोर। आप इनको ज़रूर पिक करके चलिएगा, आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी यूज कर सकते हैं। टॉम एबेल जो कि दो दो मैचेज नहीं खेले थे, तीसरे मैचेज में नौ रन मारे थे। क्या जिमी पैरिसन जो कि कैप्टन और विकेट कीपर हैं, इनका इनका कुछ अपने टीम के लिए खास योगदान नहीं रहा, फिर भी इनके टीम अच्छी करती है क्योंकि इनके जो हीटर्स और बॉलर्स बहुत अच्छे हैं। जेम्स बिजली एक रन चौदह रन देकर एक विकेट, सोलह रन देकर तीन विकेट, ये इनका भी बहुत अच्छा ऑलराउंड परफॉर्मेंस है, ये मिडिल ऑर्डर को संभालते हैं। साबियर बार्टलेट छब्बीस रन देकर एक विकेट, चौंतीस रन देकर एक विकेट, पिछले विकेट पिछले मैचेज में एक विकेट एक विकेट। यानी कि मैं सब मैं बता दूं कि मिचेल स्वेप्सन भी बहुत अच्छे बॉलर है जो कि दो मैचेज में नहीं खेले और तीसरे लास्ट मैचेज में अब पिछले मैचेज में एक विकेट लिए। मुजीबुर रहमान ने भी, मुजीबुर रहमान जो कि टॉप मतलब आईसीसी रैंकिंग में टॉप टेन में आते हैं, उनका जीरो विकेट एक विकेट एक विकेट, इसके इनका भी परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं रहा है। गाइज लियाम गुर्थी की मैं बात करूँ तो दो विकेट छः रन एक, एक छः रन प्लस एक विकेट और एक विकेट, इनका लास्ट लास्ट ओवर लास्ट मैच में एक विकेट मिला था। तो अब मैं गाइज बात करूँ कि Sydney Thunder का जो प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन है, जो कि चांस है कि ये, ये खेल सकते हैं, चलिए उसके बारे में बात करते हैं। एलेक्स हेल्स पहले मैच में जीरो दस अट्ठाईस। गाइज मैं बता दूं कि जो एलेक्स हेल्स हैं वो बहुत ही खतरनाक प्लेयर है, आप इनको बिना चूज किए हुए आप टीम में आगे नहीं बढ़िएगा, क्योंकि ये एक गाइज वो बोलते हैं ना, एक मैच में फ्लॉप हो जाने से कोई कोहली है अगर एक मैच में फ्लॉप होएगा तो ये ये ऐसा नहीं है कि वो अगले मैचेज में नहीं चलेगा। तो गाइज अब सेकंड की बात करूँ तो सैम वाइटमैन ग्यारह रन, दस रन, चार रन, इन्होंने भी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया है अपने टीम के लिए, Sydney Thunder के लिए। मैथ्यू जैक्स बीस रन, छप्पन रन, सात रन, यह जिन्होंने मिला जुला के परफॉर्मेंस अपना ही ठीक ही किया है। सैम बिलिंग्स की मैं बात करूँ तो पैंतालीस रन, तिरपन, तैंतालीस रन, नौ रन, या जो इन्होंने भी मिला जुला के एवरेज अपना दिया है अपनी टीम के लिए। एलेक्स रॉक्स की बात करूँ तो यही ये स्टार है Sydney Thunder की टीम के लिए, जो कि इकसठ रन, सतहत्तर रन, सतहत्तर रन इन्होंने हिट कर किया है और लगातार तीन सेंचुरीज लगातार तीन मैचेज में ये अपने टीम को जीत की ओर हम हमेशा अपने टीम की जीत जीत की ओर मतलब कि ले गए हैं। डैनियल सैम्स की मैं बात करूँ तो इन्होंने भी ऑलराउंड परफॉर्मेंस दिया है, तीन विकेट, एक एक रन, बाईस रन। और पिछले मैचेज में इन्होंने एक भी विकेट नहीं लिया था। बेन कटिंग की मैं बात करूँ तो जीरो विकेट, बारह रन, एक विकेट, पिछले मैचेज में इन्होंने एक विकेट लिया था। नाथन एम सी एंड्रयू की मैं बात करूँ तो दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट। और गाइज इनका मैं बात करूँ क्रिस ग्रीन का, तो तीनों मैचेज खेले हैं, इनमें एक भी विकेट नहीं लिया, लेकिन क्या पता इनको टीम क्यों लेकर चल रही है क्या, लेकिन इन, ये बहुत ही अच्छे बॉलर हैं, इसलिए इनको टीम ऐड करके चल रही है। गुरिंदर सिंधु की मैं बात करूँ तो दो wicket, zero wicket, zero wicket, इन्होंने पिछले मैचेज में दो, पिछले दो मैचेज में इन्होंने भी एक भी विकेट नहीं लिया है। तनवीर संघा एक विकेट, दो विकेट, दो दो विकेट, यानी कि इन्हें इनको आप बिना पिक कर किए हुए आगे आप नहीं बढ़ सकते हैं। इनका अगर कम से कम कितना भी अगर विकेट नहीं गिरे तो ये एक विकेट ज़रूर से ले लेंगे। तो गाइस जब आगे आपको मैं Dream11 की जो पहले एसएल की टीम्स के मैं आपको बता दूं बारे में, फिर उसके बाद मैं आपको जो जीएल की कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में बताऊंगा। और फाइनल टीम्स के लिए आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि टॉस होने के पाँच मिनट बाद वहाँ पे टीम्स मिल जाएंगी गाइज। यहाँ पे सबसे पहले सैम बिलिंग्स, बेन डकेट, ये सबसे पहले बेन डकेट की जो ये ये इसको खाली रखिएगा और यहाँ पे क्रिस लिन को ऐड कर लीजिएगा। एलेक्स रॉक्स ये अपने Sydney Thunder टीम के लिए स्टार प्लेयर जो कि कैप्टन के उम्मीदवार है guys. Hazlett, Alex Hales, Hales को आप छोड़ कर नहीं जा सकते हैं, ये Sydney Thunder के विराट कोहली है जो कि नहीं चलते हैं, लेकिन चलते हैं तो बहुत ही खतरनाक खेलते हैं। डैनियल सैम्स, डैनियल सैम्स, जे बेजली और बेन कटिंग और क्रिस ग्रीन के साथ मैं नहीं जा रहा हूँ। यहाँ पे मैं इसके साथ बॉलर के साथ जाऊँगा तो T Sangha, X Bartlett, Nathan M C Andrew, L Gurthi. Guys आप चाहें तो एल गुर्थी की जगह एम मुजीबुर रहमान को भी ऐड कर सकते हैं गाइज। ये जी एल एस एल का मस्त मतलब कि ज़बरदस्त टीम है, आप इसके साथ जा सकते हैं। और देखिए कैप्टन Sydney Thunder के स्टार प्लेयर जो कि हार्दिक पांड्या अपनी टीम के लिए है। और वाइस कैप्टन में बता दूं कि आप इनके साथ जा सकते हैं क्रिसलिन या फिर Brisbane Heat के जे बेजली के साथ। जे बेजली के साथ जाइए और कैप्टन एलेक्स रॉक्स। अगर आपको चाहिए कि कि आप अगर आप कैप्टन अगर डैनियल सैम्स को बनाना चाहते हैं तो आप डैनियल सैम्स को बना सकते हैं, लेकिन मेरा फर्स्ट चॉइस एलेक्स रॉक्स है। और वाइस कैप्टन का दो चांसेस चॉइसेज हैं, तीन वाइस कैप्टन का जे बेजली और एस हेजलेट। आप इन दोनों में से किसी एक को वाइस कैप्टन यूज कर सकते हैं, लेकिन फर्स्ट चॉइस जे बेजली और सेकंड चॉइस जे हेजलेट है, जो कि बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस दे रहे हैं। चलिए गाइज अब हम जीएल की बात करें तो जीएल यहाँ पे आइएगा। फर्स्ट टीम कैसे बनाना है, फर्स्ट टीम जिनका कैप्टन परसेंटेज ज़्यादा है उनको वाइस कैप्टन ऐड कर लेना है, और इसके वाइस कैप्टन का परसेंटेज ज़्यादा है उसको कैप्टन ऐड कर लेना है फर्स्ट टीम गाइज। फिर उसके बाद जो जैसे था वैसे कैप्टन वाइस कैप्टन। फिर उसके बाद यहाँ पे आना है, सबको हटा देना है। फिर पहले गाइज मेरे टेलीग्राम चैनल पे बना बनाया टीम मिल जाएगा और seven zero seven zero six three four six eight zero अगर आपको कोई दिक्कत हो तो आप इस नंबर पे मैसेज व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं। ये जब अब मैं बात करूँ यहाँ पे ऐसे ऐसे आना है, तीन तीन प्लेयर्स ऐड करके चलना है गाइज। इसमें दो ही करना है, तीन तीन प्लेयर्स गाइज। देखिए ये हो गया। तो उसके बाद आपको कैप्टन विकेट कीपर बल्लेबाज दोनों को बना देना है, ये हो गया। फिर उसके बाद उसके बाद मैं बता दूं यही टीम्स रहने दीजिएगा, डैनियल सैम्स के साथ जाइएगा और बॉलर में तनवीर संघा के साथ। देखिए फिर उसके बाद मैं गाइज नाइन जी एल टीम्स आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कर दूंगा, जो कि बहुत ही बेहतरीन टीम्स होंगी। आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। गाइज अगर आपको इस वीडियो से कुछ देखने को मिला है, कुछ स्टार्ट्स कुछ इन्फॉर्मेशन देखने को मिला है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए गाइज, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपकी हर वीडियो, मेरी हर वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और अगर आपको अगर आपकी मर्जी है तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, अगर आपको कुछ सीखने को मिला है तो आप लाइक कर सकते हैं गाइज। Thank you.